आज हम आपने बताऊंगे इस रबड फटने के नुक्सान भी आज दोस्तों काईसे हुआ आप लोग है पहले तो सोनु भाई की सहरे भाईने राम राम अपना एक चौवन दिरो पॉंट ट्रेक्टर है इसका क्या है इसकी जो अना गेरा की रबड फट गी आज हम गेरा की रबड डालनी बताएंगे आपको काशी डाली जाती है रवेट सबसे पाले हम इसकी एक काया पुकारेंगे काया पुकारेने के बाद इसके अंदर दस नंबर का बोल्ट है उसके बाद हम यह बोल्ट को लेंगे इसका कि अब बोल्ट को लेंगे बाद इसके बाद माविया रबड खोल लेंगे बई के रबस निकालने के लिए सबसे पहले यह पाल के लिंक पर तार ल騲ें और फिर हम यह flash लेंगे यह अ देखों कि यह अपने में बताऊंगे इस रवड टने के नुक्सान भी इस ऩया नुक्सान हो आपना पानी चला जाएगा गेर बक्से में अंदर गेर बक्से में जो अपना तेल है ना ये 40 लिटर उसमें पानी जाएगा और पानी बिलकुत दूर जाएशा हो जाएगा इन रबड़ों के ये नुक्सान है इनको मैंने टैम पर बदल वालेनी ची ये और इसी फ्रकार से हमने अपनी नहीं रबड़े डाल देनी ये इसके अंदर और फिर हमने ये अपना कलिंप डाल देना है और इसके बाद भी हमना ये कलिंप लगाना है ये अपने कलिंप है ये लगा दिया हमने कलिंप वैस्ट विपन तोड़ देने काट देने और इसके बाद हमना ये अपना मुठी लगा देनी है और ये अपना अंदर दस नंबर का बोल्ट है और उसके बाद अपना ये कवर तड़ा देना है एक दो तुन चार वला और इसी तरह दूसरी साइड की चेंज करेंगे और पल्ले के तरह ये मना अपना ये लोगा कलिंट कर लेंगे वार कुछ इस तरह से रबड और पिर हमने अपनी पल्ले की तरह ये रबड डाल देनी है और पल्ले की तरह ही हमने अपना कलिंट भी लगा देना है पल्ले की तरह से रे लेंट अपना कलिंट दे अपनी टीट रो भी आपना दुआ है अबर अपने कम्प्लीट हो चुकी है वाज